हमारे साथ बातचीत करने के लिए रेलवे बोर्ड के प्रवक्ता अमिताभ शर्मा मौजूद, उनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर रेलवे की तरफ से क्या प्रयास किए जा रहे हैं। सर, अगर कल के से शुरुआत हुई थी, आज किन किन जगहों पर ये मामले देखने को मिले हैं और रिलीफ के तौर पे अगर देखें तो आप लोगों की तरफ से क्या की जा रही है?
देखिए, आज जो 1 बजे की सिचुएशन है उसमें 24 लोकेशंस ऐसी है जिसमें प्रदर्शन चल रहे हैं, जिसमें से अगर राज्यवार की बात करें तो 17 सबसे ज़्यादा बिहार में है, 2 झारखंड में लोकेशंस है हमारी, 1 मध्य प्रदेश में और 1 हरियाणा में है। और हम लोगों ने जो प्राथमिकता, जो यात्री जो फंसे हुए हैं हमारी लंबी दूरी की ट्रेनों में अभी भी बैठे हुए हैं, उनके लिए भोजन पानी की व्यवस्था करने के लिए दिशा निर्देश DRMs, संबंधित DRMs को दे दिए गए हैं। यात्रियों के लिए जो फंसे हुए हैं उनके लिए हम लोगों ने हेल्पलाइन की भी व्यवस्था की है। प्रभावित जितने भी मंडल हैं सब में हेल्पलाइन नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं और उन हेल्पलाइंस को सीनियर अधिकारियों के द्वारा मैन किया जा रहा है।
क्या जो आपने कितनी ट्रेनों को रद्द किया है, कितने को डाइवर्ट किया है और ये सिलसिला कितने दिन तक रहेगा?
सिचुएशन प्रति घंटे बदलती जा रही है। पिछले 1-1.5 घंटे में सिचुएशन काफ़ी सुधर गई है। अभी जो 1 बजे की स्थिति है उसके हिसाब से 116 ट्रेनें हमारे सिस्टम में डिटेन मतलब प्रभावित हैं। 35 ट्रेनों को हम लोगों ने कैंसिल किया है। 65 सबर्बन ट्रेनें वो साउथ सेंट्रल रेलवे ने कैंसिल की हैं और 13 ट्रेनों को हमने शॉर्ट टर्मिनेट किया है।
जो ट्रेनें कैंसिल हो रही हैं, क्या उन फंड्स की भी कोई नहीं है?
जी बिल्कुल, जहाँ जहाँ ट्रेनें कैंसिल हो रही हैं यात्रियों को उसका कोई भी मतलब कैंसिलेशन चार्ज नहीं लगेगा और नॉर्मल कोर्स में जा कर के स्पेशल काउंटर भी खोले जा रहे हैं, उनको कैंसिल कराया जा सकता है।
ये हम देख रहे हैं कि कई जगहों पर उपद्रवकारियों ने ट्रेनों में आग लगा दी। सेफ्टी एक बड़ा इशू है। क्या आरपीएफ के अलावे जीआरपी या लोकल पुलिस से भी आप लोगों की कोऑर्डिनेशन हो रही है क्या कि कम से कम जो धन या जो जान माल उसकी क्षति को रोका जा सके?
बिल्कुल बिल्कुल, राज्य सरकार हमारे संबंधित राज्य सरकारें हमारे निरंतर संपर्क में हैं और सभी जगह पे एक्टिवली वो लोग कुछ सपोर्ट कर रहे हैं।
क्या एक्स्ट्रा डिप्लॉयमेंट आप लोगों ने की?
प्रदर्शन की आग सिर्फ बिहार तक ही सीमित नहीं है, बलिया भी agneepath की आग में जलता हुआ नजर आया। यहां भी छात्रों ने वाराणसी बलिया लोकल ट्रेन में आगजनी की, उसकी भी तस्वीरें आपको दिखाते हैं। बलिया में भी agneepath का बवाल देखने को मिला। उपद्रवियों ने agneepath योजना के विरोध में यहां भी पैसेंजर ट्रेन को आग के हवाले कर दिया। चश्मदीदों के मुताबिक उपद्रवियों की भीड़ स्टेशन के अंदर घुसी और पटरी पर खड़ी बलिया वाराणसी मेमू और बलिया शाहगंज ट्रेन में पहले तोड़फोड़ की और फिर आग लगा दी।
ट्रेन में लगी आग की तस्वीरों को आप साफ देख सकते हैं कि उपद्रवियों ने एक एक बोगी को जलाने की कोशिश की। हालांकि इस आग में एक बोगी पूरी तरह से जलकर खाक हो गई, जबकि दूसरी बोगियों को उपद्रवियों से बचा लिया गया। बाकी बोगियों को आग से बचाने के लिए उस बोगी से अलग कर दिया गया था जिसमें आग लगी थी। पुलिस के मुताबिक जिन जिन उपद्रवियों ने ट्रेन में आग लगाई है उनकी पहचान कर उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। हालांकि उपद्रवियों की इस हरकत से रेलवे को काफी नुकसान उठाना पड़ा है।